नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि सब बढ़िया है। मैं हूँ चेतना GetMyHarvest से, और आज का AskChetna सीरीज का वीडियो है पानी देने के बारे में। छत के paudhon ko pani kaise de, घर के अंदर paudhon ko pani kaise de, पानी की कमी हो तो पानी कैसे दें। वैसे एक पते की बात बताऊं, ज़्यादा पौधे ओवर वाटरिंग से मरते हैं, अंडर वाटरिंग से नहीं, मतलब ज़रूरत से ज़्यादा पानी देने से। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स, सजेशंस, सवाल मुझे मिलते हैं, बहुत अच्छा लगता है। GetMyHarvest को ऐसे ही अपना प्यार देते रहिए। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। आपका AskChetna सीरीज़ का पिछला वीडियो था नींबू के बारे में, अगर नहीं देखा तो ऊपर लिंक आ रहा है, उसे देखिए। और अगर किसी दोस्त के घर में नींबू का पौधा है तो वीडियो फॉरवर्ड करना तो बनता है ना। तो सबसे पहले हम जाएंगे मेरी छत पे, क्योंकि वहाँ पर पानी देने का एक सिस्टम है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती हूँ। तो चलिए छत पे चलते हैं। वो पीछे जो है मेरा गार्डन है, गार्डन टूर चाहिए तो ऊपर वीडियो का लिंक आ रहा है, उस पर क्लिक कीजिए, मिल जाएगा। तो हम आ गए हैं मेरी छत पे, जहाँ जीनियाज ने स्वागत किया है हमारा। और इधर टमाटर लगे हुए हैं, पुदीना। दिखाना मुझे ये है कि छत पे इंस्टॉल किया हुआ है ड्रिप इरिगेशन सिस्टम। देख रहे हैं आप, ये पाइप जा रही है और साथ में है ऐसा एक नोजल जहां से पानी आता है यहाँ से, और इसे गमले के अंदर मिट्टी में ऐसे दबा देते हैं। तो, अ, विकास कुमार ने पूछा था कि वो ड्रिप इरिगेशन सिस्टम इंस्टॉल करना चाहते हैं, is it a good idea? देखिए, हमने ड्रिप इरिगेशन सिस्टम इंस्टॉल किया है। भर गर्मी में पानी देने में बहुत आसानी रहती है। एक चीज़ आपको करनी है कि पौधों को एक लाइन में लगाना है, गमलों को एक सिस्टम रखना पड़ेगा, तभी आप ड्रिप इरिगेशन सिस्टम लगा पाएंगे। ऑनलाइन बहुत तरह के ड्रिप इरिगेशन सिस्टम अवेलेबल हैं, दस पौधों के लिए, बीस के लिए, पचास के लिए, सौ के लिए, कोई भी जो आपकी नीड, आपकी ज़रूरत को सूट करता है, अ, उसे कीजिए। आकांक्षा माधुर्या ने मुझसे पूछा कि मैम जो मुरझाए हुए पौधे हैं उनको कैसे सही करें। उसका बेस्ट तरीका है कि मुरझाए हुए पौधे को इस तरह से पानी में डुबो दीजिए कुछ घंटों के लिए, नहीं तो ऊपर से पानी दीजिए अगर इस तरह से रखना पॉसिबल नहीं है। बालकनी या टेरेस में गमलों को पानी देने के लिए ऐसा वाटरिंग कैन जिसके आगे फुहारा लगा हो बेस्ट है। अगर मग से या किसी बर्तन से दे रहे हैं तो आगे हाथ रखिए, सीधा एकदम से ज़ोर से पानी नहीं देना है। ये मुझसे पूछा वंशिका शर्मा ने, और उन्होंने कहा कि आ, क्या हम प्लांट्स को खारा पानी दे सकते हैं, प्लीज़ बताइए। वंशिका, अगर थोड़े से ही प्लांट्स हैं तो पानी को बॉईल कीजिए, ठंडा करने के बाद प्लांट्स को पानी दीजिए, नहीं तो वाटर फिल्टर वाला पानी भी दे सकते हैं। खारा पानी या हार्ड वाटर जो है वो पौधों पे स्केलिंग कर देगा और पौधे खुश नहीं रहेंगे। और इसके अगला सवाल है, ये थोड़ा डिफरेंट सा सवाल था। उन्होंने बोला कि उन्होंने रिसेंटली सब्सक्राइब किया है चैनल को and she has fell in love with my personality and she wants to know कि मैं अपनी ड्रेसेस कहाँ से लेती हूँ, क्योंकि उन्हें कलर्स और फैब्रिक बहुत अच्छा लगता है। ज़्यादातर लोकल एग्जीबिशन से, बुटीक्स या ब्रांड्स की बहुत बड़ी फ़ैन नहीं हूँ मैं, और अपने कपड़ों को बहुत संभाल के रखती हूँ। I am not a big fan of fast fashion. अगला सवाल लेने से पहले मैं पीने वाली हूँ नारियल पानी, और जितनी देर में मैं नारियल पानी पीती हूँ आप लोग जाइए INSTAGRAM पे भी GetMyHarvest को फॉलो कर लीजिए, क्योंकि अपडेट्स तो सबको चाहिए ना। किसी ने पूछा कि उनके वहाँ पानी की कमी है तो वो गार्डनिंग कैसे करें। देखिए, जो पानी का इस्तेमाल एक बार हो गया है ना, जैसे कि नहाने के लिए, मुंह धोने के लिए, बर्तन साफ करने के लिए, अंडे उबालने के लिए, दाल चावल को धोने के लिए, उस पानी को पौधों को दिया जा सकता है। तो आप पानी को दोबारा यूज़ कर रहे हैं। दूसरी चीज़, कंपोस्ट डालिए अपने पौधों के अंदर, मिट्टी के अंदर। कम पानी चाहिए होगा पौधों को, क्योंकि कंपोस्ट जो है मॉइस्चर रिटेन करने में मदद करती है। कंपोस्ट नहीं बनानी आती है तो ऊपर वीडियो का लिंक आ रहा है, उसे देखिए, बनानी आ जाएगी।
paani ki kami वाले इलाकों में या वैसे भी गार्डनिंग में पानी बचाने के लिए एलोवेरा का पौधा लगाइए। बहुत काम का पौधा है, आसपास की मिट्टी को ठंडा रखता है और उसकी जड़ें मॉइस्चर छोड़ती हैं, जो कि आसपास के पौधों को फ़ायदा देती है। कुछ और पौधे जो आप लगा सकते हैं paani ki kami वाले इलाकों में, पोर्टुलाका, लंटाना, कैक्टस, एलोवेरा तो मैंने बताया ही। और मल्चिंग कीजिए, मतलब सूखे पत्तों को पौधों के आसपास रखिए, पानी जल्दी नहीं सूखेगा।
कुणाल ने मुझसे पूछा कि how much water to give to plants, पौधों को कितना पानी देना चाहिए, कैसे पता चलेगा। देखिए, एक फिंगर टेस्ट होता है। मिट्टी के अंदर इस तरह से अपनी उंगली रखिए पौधे की मिट्टी में और देखिए कि ड्राई फील हो रही है, मुझे पता चल रहा है ये बहुत ड्राई है, तभी पानी देना है। कुछ पौधे तो चीख चीख कर बताते हैं कि हमें पानी पिला दो, मुरझा जाते हैं बहुत बुरी तरह से, तो उनको तो आपको देना ही है। उतना पानी देना है कि जब तक पानी नीचे के ड्रेनेज होल से बाहर जो है आना ना शुरू कर दे। कुछ एक्सेप्शंस हैं, अगले सवाल के साथ बताती हूँ।
संगीता पाल, कौशल प्रजापति और भी कुछ लोगों ने मुझसे पूछा था कि घर के अंदर जो पौधे रखे हैं उनका पानी कहाँ जाता है, जब आप पानी देते हैं तो कैसे देते हैं। ऐसा वाटरिंग can का इस्तेमाल करती हूँ जिसके आगे पतली नोज़ल है और साथ में एक कपड़ा रखना है। और वैसे भी पानी दे देकर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना पानी देना है कि नीचे से बाहर नहीं आए। घर के अंदर सीढ़ियों के कॉर्नर्स पे कुछ प्लांट स्टैंड्स हैं जिनमें गमले हैं, डेकोरेटिव प्लांटर्स हैं, वो मतलब गमले के अंदर गमला, तो अंदर वाले गमले को पानी जब देंगे एक्स्ट्रा पानी डेकोरेटिव प्लांटर में आ जाएगा, नहीं तो गमलों के नीचे इस तरह से ट्रेज रखी हैं ताकि वहाँ पानी नहीं फैले।
अगर आपको भी प्लांट स्टैंड्स के बारे में और जानकारी चाहिए तो ऊपर वीडियो का लिंक आ रहा है, उसे देख लीजिए।
सरबदीप ग्रेवाल ने मुझसे पूछा है कि ये ग्रास की वैरायटी क्या है। इसे यहाँ पे सिलेक्शन नंबर वन कहते हैं, मुझे नहीं पता इसके कुछ और भी नाम हो सकते हैं। और बड़ी हार्डी वैरायटी है, कई बार सर्दियों में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम भी आती है तो दोबारा रिकवर कर लेती है। इस तरह से वाटरिंग करती हूँ मैं ग्रास की। स्प्रिंकलर्स हैं, इन्हें ऑन कर देती हूँ, अपने आप पानी डलता रहता है, बस थोड़ी देर के बाद जगह बदलती हूँ। अच्छा, अगला सवाल बहुत लोग पूछते हैं, नाम ले रही हूँ मैं इन सभी लोगों के, अल्पा राठौर, बलजिंदर कौर, डॉली रायदास, अयान गुप्ता, कल्पना जायसवाल, सभी का एक ही सवाल है, क्या गार्डन आप खुद मैनेज करते हो? जी हाँ, गार्डन मैं खुद मैनेज करती हूँ, रात दिन एक करती हूँ, बहुत मेहनत करती हूँ, लेकिन मैं भी आपकी तरह इंसान हूँ तो <laughs> थकती हूँ। छत है, बालकनीज़ हैं, गार्डन है, तो थोड़ा हेल्प लेती हूँ। टीम है पूरी, मैं टीम की कप्तान हूँ, मेरे हस्बैंड भी हैं टीम में, मेरा बेटा है और माली भैया भी हैं। आज का आखिरी सवाल और साथ में आज का ज्ञान। किसी ने पूछा कि जब उन्हें कोई हर्ट करता है तो वो उन्हें भूल नहीं पाते। बस इतना ही कहना चाहती हूँ, माफ़ करोगे नहीं तो आगे बढ़ नहीं पाओगे, कंधों पे बोझ लेकर इतना ज़्यादा दूर चल नहीं पाओगे। कुछ समझे? भूल जाइए कि आपको दुख हुआ था, मगर ये कभी मत भूलिए कि वो दुख आपको क्या सिखा कर गया। अगर आप लाइट फील करेंगे तभी आप अपने लक्ष्य की ओर तेज़ी से बढ़ सकते हैं। अपना बहुत सारा ध्यान रखिए। अगले फ्राइडे वीडियो आने वाला है मिर्ची पे। अपने सवाल पूछते रहिए, जल्द मिलूंगी मैं आपसे।